जय हिंद दोस्तों, Anil Sir IT channel आपसे बहुत बहुत स्वागत है। समीर जो कि भारत सरकार के Ministry of Electronic and Information Technology के अंतर्गत आता है दोस्तों, जहां से ITI, diploma, BE, BTech, ME, MTech candidate के लिए कॉन्ट्रैक्ट बेसिस जॉब निकल के आए दोस्तों, जिसके बारे में आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं। चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर ले ताकि सारी जानकारी आपको मिलता है दोस्तों। फिलहाल कई सारी वैकेंसी रेलवे की अप्रेंटिसशिप, अदर भी कई सारी अप्रेंटिसशिप चैनल में मौजूद है, उसको चेकआउट कर लीजिए, जिसके लिए आप एलिजिबल हो उसका फॉर्म का अप्लाई कर दिया दोस्तों। अभी हम बात करते हैं समीर की जो वैकेंसी निकली उसके बारे में दोस्तों। नोटिफिकेशन का पीडीएफ आपको सभी यहाँ पे Anil Sir IT website पर करियर ऑप्शन पे जाइएगा तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा दोस्तों, जाकर चेकआउट करिए। और यहाँ पर देखिएगा तो आपको दिखाई देगा SAMEER Technician A रिक्रूटमेंट, उसका जाकर चेकआउट कर लीजिए। ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है दोस्तों और ये ऑफलाइन फॉर्म का पीडीएफ का फॉर्मेट है, उसको जाकर डाउनलोड कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन से। इसे आपको बताया गया दोस्तों एक कॉन्ट्रैक्ट बेसिस जॉब है जो कि दो साल का कॉन्ट्रैक्ट के लिए आपको रखा जाएगा, ठीक है। और ये देखिएगा तो पोस्ट है रिसर्च साइंटिस्ट, जिसके लिए BE BTech ME MTech candidate eligible है, जिसमें उन्नीस सीट है जो ठीक है। और आगे बात करें यहाँ पे प्रोजेक्ट असिस्टेंट ए जो कि मैकेनिकल के लिए है, ये Diploma मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए है और ये आपको दो साल के लिए रखा जाएगा। सत्रह हज़ार आपका यहाँ पे सैलरी होगा और यहाँ पे मैक्सिमम एज आपका पच्चीस साल आपका होना चाहिए। आगे बात करें प्रोजेक्ट असिस्टेंट ए में तो यह Diploma के लिए इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग और इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग और इलेक्ट्रॉनिक एंड टेलीकम्युनिकेशन इंजीनियरिंग के लिए एलिजिबल है दोस्तों। यहाँ पे आठ सीट है जिसके लिए आपको सत्रह हज़ार का आपको सैलरी मिलेगा, दो साल के लिए रखा जाएगा और पच्चीस पच्चीस साल आपका मैक्सिमम एज होना चाहिए। प्रोजेक्ट टेक्नीशियन है जो कि IT pass out candidate के लिए, जहाँ पर एक सीट है इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन टेलीकम्युनिकेशन यानी कि इलेक्ट्रीशियन वाले भी यहाँ पे देखिएगा तो फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। ITI के कैंडिडेट जो है पंद्रह हजार एक सौ आपका सैलरी मिलेगा जो कि दो साल के लिए रखा जाएगा, पच्चीस साल मैक्सिमम एज आपका होना चाहिए। आगे बात करें प्रोजेक्ट Technician A में जो कि ITI वालों के लिए तीन सीट है जो कि फीटर और मशीनिस्ट कैंडिडेट के लिए, ठीक है। यहाँ पर देखिए तो ITI के यहाँ पे ITI pass out होना चाहिए और यहाँ पे मिनिमम आपका पचपन परसेंट होना चाहिए। पंद्रह हजार एक सौ आपकी सैलरी होगी, दो सालों के लिए आपको रखा जाएगा, पच्चीस साल आपका मैक्सिमम एज होना चाहिए। ऑल इंडिया कैंडिडेट फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। एज की बात करें तो आपका एज आपको यहाँ पे बताया गया मैक्सिमम एज पच्चीस साल और यहाँ पर भी मैक्सिमम एज आपको पच्चीस साल होना चाहिए दोस्तों, ठीक है। और आगे की बात करें यहाँ पे आपको टी ए डी ए आपको रिटन टेस्ट होगा, इंटरव्यू होगा, उसी के आधार पर सिलेक्शन किया जाएगा। आपको रिटन टेस्ट के लिए बुलाएगा और इंटरव्यू के लिए तो आपको उसमें टी ए डी ए नहीं दिया जाएगा, मतलब आने आने खर्च नहीं दिया जाएगा, भले आपका सिलेक्शन हो जाए तो आपको दिया जा सकता है, ठीक है। आगे बात करें फॉर्म को कैसे भरना है तो फॉर्म अट्ठाईस जनवरी तक फॉर्म को फिलअप करना है, वो भी ऑफलाइन के माध्यम से। ऑफलाइन के माध्यम से इसका मतलब ये है कि आपको फॉर्म को जो पीडीएफ है, फॉर्मेट है, इसको इस पीडीएफ को फिलअप करके प्रिंट आउट करा के फिलअप करके आपको दिए गए एड्रेस, ये एड्रेस है society for applied microwave electronic engineering and research, plot number L two block C C G P sector V, Salt Lake electronic complex, Kolkata. इसी एड्रेस पर आपको भेज देना है दोस्तों। और आपको ऊपर लिखना होगा पोस्ट का नाम और पोस्ट कोड। पोस्ट का नाम आपको यहाँ पर दिखाई देगा दोस्तों, ये पोस्ट का नाम है, नेम ऑफ the post, और पोस्ट का कोड जो है यहाँ पे ये कोड है। इसी आपको लिख करके आपको यहाँ पे फॉर्म पे ऊपर दिया गया है और इसको भेजना और साथ ही लिफाफा के ऊपर भी आपको लिख देना होगा, ठीक है। सिलेक्शन का जो प्रक्रिया सबसे पहले शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा, कैंडिडेट को जितना फॉर्म गया होगा उसमें शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा और उसके बाद रिटन टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। रिटन टेस्ट होने के बाद फिर, फिर आपको रिजल्ट जारी किया जाएगा। उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा, ऑनलाइन या ऑफलाइन हो सकता है, जैसे भी होगा आपको बताया जाएगा, इन्फॉर्म किया जाएगा। मेल और मोबाइल के माध्यम से आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। इंटरव्यू होने के बाद फाइनल रिजल्ट बनेगा और रिटन टेस्ट और इंटरव्यू के आधार पर आपका फाइनल रिजल्ट बनेगा। जो सेलेक्टेड कैंडिडेट होंगे उनको यहाँ पे जॉब दिया जाएगा, ठीक है। और तो इसको चेकआउट कर लीजिए, एलिजिबल होंगे तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म ऑफलाइन फॉर्म है और यहाँ पे फीस के नहीं है, फीस पेमेंट नहीं है, किसी तरह का फॉर्म भरने का कोई फीस नहीं है, तो आप फॉर्म भर सकते हैं। और यहाँ पे अगर आप एलिजिबल होंगे, आपका ट्रेड दिया गया है तो आप देख सकते हैं, ठीक है। और मिलता है अगली वीडियो अगली जानकारी के साथ। फिलहाल कई सारी रेलवे की वैकेंसी, सॉरी अप्रेंटिसशिप और कई सारी वैकेंसी भी चैनल पर मौजूद है, उसको चेकआउट कर लीजिए। मिलता है अगली वीडियो में अगली जानकारी के साथ। चैनल सब्सक्राइब करें दोस्तों, शेयर कर दीजिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।